तो स्वागत है एक और tech news वीडियो में। This is tech news episode eight और आज के एपिसोड में फर्स्ट news है Google introduce blue tick. वहीं पर google chrome ने बनाया नया रिकॉर्ड और थर्ड news है samsung galaxy f54 की leaks के ऊपर। फोर्थ tech news है हमारी bing के एआई चैटबॉट के लॉन्च से रिलेटेड और आज की लास्ट tech news है Google pixel fold के लुक्स एंड डिजाइन्स के रिगार्डिंग। अगर आप news में इंटरेस्टेड तो बने रहें वीडियो में। Welcome to technical talk और बढ़ते हैं अपनी वीडियो पे। आज की हमारी पहली news है जीमेल की तरफ से। तो अब gmail blue tick introduce करने वाला है अपने सॉफ्टवेयर में। तो मैं आपको बता दूं यहाँ पर काफ़ी सारे सॉफ्टवेयर में जैसे ट्विटर टू मेटा, यहाँ पर हर किसी ने ब्लू टिक इंट्रोड्यूस कर दिया है वेरीफाइड यूज़र्स के आइडेंटिफिकेशन के लिए। तो अब यहाँ पर google भी यहाँ पर ये इनिशिएटिव लेने वाला है। मैं आपको यहाँ पर इसका ट्वीट दिखा देता हूँ जीमेल का, आप यहाँ पर वीडियो भी देख सकते हैं। यहाँ पर आप देखिए, this sender of this email has verified that they on google dot com. तो आप यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर काफ़ी अच्छे फीचर है यहाँ पर google अपने इस जीमेल में ला रहा है। अगर बात करें ये हम लोगों को वेरीफाइड लोगो यहाँ पर कैसे मिलेगा, तो इसके लिए कंपनीज को BIMI में रजिस्टर करवाना पड़ेगा। अगर मैं आपको बताऊं BIMI तो ये होता है brand indicator for message identification. तो ये google ने काफ़ी अच्छा स्टेप लिया है क्योंकि यहाँ पर जीमेल से भी काफ़ी सारे स्कैम होते थे। google इस पर बहुत पहले से वर्क कर रहा है, 2021 से इस पर वर्क हो रहा है और ये अब फाइनली लॉन्च होने वाला है 2023 में। तो आपको ये इनिशिएटिव कैसा लगा मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए। और हम लोग आज की सेकंड news पे बढ़ते हैं। और आज की हमारी सेकंड news है एक अचीवमेंट पे, और वो अचीवमेंट है google chrome का। अब मैं आपको बताऊं कि Google Chrome is the most popular browser and most used browser among the people in 2023. यहाँ पर हाईलाइटेड भी है, Google Chrome is the most leading internet browser in the world with global market share of 65.74%। यानी कि अगर सीधे बात करें तो 10 में से से 6 पीपल पे google chrome browser है। google chrome अपनी सिंप्लिसिटी के लिए काफ़ी फेमस है और ये हम लोगों को अच्छे खासे फीचर भी देता है। और वहीं पर सेकंड प्लेस पे जो है वो है एप्पल का ब्राउज़र सफारी 18.86% से, जो कि है 46.88% पीछे google chrome से। तो google chrome ने 2008 या 10 से अपनी मार्केट में जगह बना रखी है और अभी तक इसे कोई रिप्लेस नहीं कर पाया है। वैसे तो यहाँ पर ब्रेव ब्राउज़र से काफ़ी उम्मीद थी, वो काफ़ी अच्छा परफॉर्म करता है यहाँ पर हम लोगों को कुकीज़ और ट्रैकर से बचाने में, लेकिन यहाँ पर कोई भी google chrome से नहीं हटना चाहता। आपका इस पर क्या राय है और आप कौन सा ब्राउज़र यूज़ करते हैं मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए।
और हम लोग आज की नेक्स्ट news पे बढ़ते हैं। आज की थर्ड news में लीक्स निकल के आ रही हैं samsung galaxy f54 के रिगार्डिंग। तो आइए अगर इसकी लीक्स देखें पूरी तरह तो यहाँ पर परफॉर्मेंस में मिल जाता है processor Samsung Exynos 1380 with 8 octa core. वहीं पर डिस्प्ले में मिलेगा 6.7 इंचेस का सुपर एमोलेड डिस्प्ले मिलेगा और कैमरा सेटअप मिल जाता है triple camera setup with 108 megapixel plus 8 megapixel plus 2 megapixel. तो ये samsung Galaxy Z Flip 5 की लीक्स से तो उसका कैमरा काफ़ी अच्छा है। अगर आपने Samsung Galaxy Z Flip 5 की लीक्स यहाँ पर नहीं देखी है तो आई बटन पर क्लिक करके आप देख सकते हैं। वहीं पर अगर इसकी फ्रंट कैमरा की बात करें तो 32 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा है। तो ओवरऑल इसका कैमरा तो काफ़ी अच्छा है और तगड़ी फ़ोटो भी निकाल देगा। और वहीं पर बात करें इसकी रैम एंड इंटरनल मेमोरी की तो इसमें एट जी बी की रैम मिलती है and one twenty eight G B की इंटरनल स्टोरेज मिलती है। तो ओवरऑल ये काफ़ी अच्छा फ़ोन है। बजट में इसके यहाँ पर 25,000 है। इसमें हम लोगों को सिक्स थाउजेंड एम एच की बैटरी मिल जाती है। अगर आपको ये फ़ोन लेना है तो ये मई में लॉन्च हो सकता है, जिसकी एक्सपेक्टेड प्राइस है यहाँ पर 25,000। काफ़ी अच्छा फ़ोन है samsung का। और हम लोग आज की नेक्स्ट news पे बढ़ते हैं। और हमारी फोर्थ news है एक नए एआई चैटबॉट के रिगार्डिंग। तो अब bing ai यहाँ पर लॉन्च हो चुका है। मैं बता दूं bing एक माइक्रोसॉफ्ट की कंपनी है और ये एआई चैटबॉट अब लॉन्च कर चुकी है और एआई चैटबॉट की रेस में अपना नाम यहाँ पर दर्ज करा चुकी है। और बात करें अभी तक कितने एआई चैटबॉट यहाँ पर मार्केट में है तो अभी दो ही यहाँ पर मार्केट में है, जो कि है चैट जीपीटी और एक google का है googlebard। अगर आपको google के बार्ड के बारे में नहीं पता तो आई बटन पर क्लिक करके आप वो देख सकते हैं। और एक अपकमिंग था जो था अलीबाबा का एक नया चैटबॉट, वो भी आप आई बटन पर जाकर देख सकते हैं। और अब ये चौथा एआई चैटबॉट मार्केट में लॉन्च हो गया है जो है bing ai। मैं आपको बता दूं ये कोई भी यहाँ पर फीस या फिर फॉर्म वगैरह फिल नहीं करवाता है आपसे, मतलब कि ये ओपन फॉर ऑल है और इसे कोई भी यूज़ कर सकता है। तो देखते हैं अब ये मार्केट में कैसा परफॉर्म करता है और क्या आप एआई चैटबॉट यूज़ करते हैं अपने वर्क को इजी करने के लिए, मुझे आप कमेंट सेक्शन में बताइए। और हम लोग आज की लास्ट news पे बढ़ते हैं।
और हमारी आज।
आज की लास्ट news है google के foldable phone Google Pixel Fold के बारे में। तो अब इसका ऑफिशियल टीजर लॉन्च हो चुका है। अगर मैं आपको यहाँ पर दिखाऊं तो आप ये देखिए, काफ़ी स्लीक एंड स्लिम डिज़ाइन है यहाँ पर इसकी और फीचर भी अच्छे मिलते हैं यहाँ पर हम लोगों को। लीक्स ये भी निकल के आ रही हैं कि ये फोल्डेबल फ़ोन samsung के फोल्डेबल फ़ोन सीरीज़ से काफ़ी अच्छा है। यहाँ पर इसकी डिज़ाइन से लेकर camera quality and audio video quality भी काफ़ी अच्छी है यहाँ पर। और इसके फीचर्स और लॉन्च डेट मैंने अपनी वीडियो में कवर कर रखे हैं, तो आप आई बटन पे अभी इसको देख सकते हैं। और आज की यही news थी हमारी। आपको news अच्छी लगी तो वीडियो करिए लाइक और डेली tech news के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में।